मुझे प्यार हो गया इसी मा प्यार लेकिन इसके एक जलक तो दिखा दे बड़े परदे पर साल 1993 के बाद एक बफर से बाजिगल लोटने वाला है जी हा दोस्तो शारुखान और काजोल के जूड़ी को बड़े पर देखने के लिए हर कोई काफी एकसाइटेड नजर आता है और इसी बीच शारुखान और काजोल देवगन की एक और फिल्म को लेकर खबरे सामने आ रही हैं जी हाँ आपको बता देए कि काजोल देवगन और शारुखान साल 1993 में आई अपनी सूपर हिट फिल्म यान की बाजिगर के सीक्वल में आपको फिर से नजर आने वाले हैं आपको फिर से नजर आने वाले हैं साल 2024 में रिलीज होने वाली बाजिगर 2 में इस फिल्म में आक्ट्रस काजोल आपको नजर आई थे और शारुख और काजोल के जोड़ी तो भाई बड़े परदे की सूपर हिट रॉमांटिक जोड़ी कही जाती है एक बड़ फिर से अबास मस्तान एक उशुष कर रही है कि ये रॉमांटिक थृलर फिल्म का सीक्वल बनाया जाए और इस फिल्म में शारुख खान और काजोल ही लीड रोल में नजर आएं ये फिल्म एक रॉमांटिक थृलर फिल्म होने वाली है फिल्म का ठरेक्शन अबास मस्तान करने वाले हैं कि ये फिल्म को प्रिडूस सुहाना खान भी काम करते हुए आपको नजर आने वाली है वेल फिल्म बाजिगर शारुक खान के लाइफ काईक ब्रेक्ट्रू रोल था जिसमें शारुक खान ने शानदार अंदाज निभाया था इतना ही नहीं उन्होंने एक साथ कई कैरेक्टर प्रे कर दिये थे वेल आप कामेंट करके बताएए कि शारुक खान के फिल्म बाजिगर टू को लेकर आप कितनी ज्याद एक्साइटिड है खबरे हैं कि ये फिल्म साल 2024 तक आपको बड़े परदे पर देखने को मिलेगी